आज हम बनाएँगे fish fry masala. Fish fry masala बनाने के लिए हमने सबसे पहले फ़िश के पीसेस को अच्छे से धो करके साफ़ कर लिया है और इसमें हल्दी पाउडर डाल के 10 मिनट के लिए छोड़ दिया है लगा करके। अब हम इसमें डालेंगे आधी छोटी चम्मच नमक, साथ में डालेंगे आधे नींबू का रस। अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। हमने इसे अच्छे से मिला लिया। अब हम एक पैन चूल्हे पर चढ़ाएँगे और इसे बहुत तेज़ गर्म होने देंगे। जब यह पैन हमारा बहुत तेज़ गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डालेंगे तेल। और जब तेल बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा, इसमें से तेज़ धुआँ निकलने लगेगा, तब हम इसमें डालेंगे अपने फ़िश के पीसेस को। इसे हमें गोल्डन ब्राउन होने तक दोनों साइड से फ्राई कर लेना है। ये हमारा दोनों तरफ़ से गोल्डन फ्राई हो चुका है। तो अब हम इसे एक एक करके निकाल करके प्लेट में रखते जाएँगे। इसी तरह से हम अपने सारे फ़िश के पीसेस को फ्राई करके एक एक करके निकालते जाएँगे। इसके बाद हम इसी बचे हुए तेल में डालेंगे जीरा, साथ में दो से चार हरी मिर्च। इसके बाद हम डालेंगे एक छोटा बारीक कटा हुआ प्याज और इसे पकने देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो चम्मच प्याज के पेस्ट को और इसे डाल करके हम लगभग एक से दो मिनट के लिए भूनेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट और इसे डाल करके हम फिर से एक मिनट के लिए इसे भूनेंगे। ये हमारा भून चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे अपने मसाले। इसमें हमने डाला एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इन सबको डाल करके हम मिला लेंगे अच्छे से। इसे मिलाने के बाद हम इसमें डालेंगे एक चम्मच सरसों का पेस्ट। इसमें हम थोड़ा पानी डालेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छे से मिल सके। थोड़ा पानी डालने के बाद हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हम डालेंगे इसमें आधा चम्मच नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार ही डालें। इसके बाद हम एक बारीक कटा हुआ टमाटर डालेंगे और अब इसे हमें टमाटर गलने तक पका लेना है।
इसे हमें अच्छे से भून लिया। टमाटर हमारा लगभग गल चुका है। हमारा मसाला भी भून चुका है। इसमें से मसाले से तेल निकलने लगे, इसका मतलब हमारा मसाला भून चुका है। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा पानी। पानी डाल करके हम मसालों को अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे थोड़ा कट, कटा हुआ धनिया का पत्ता और इसे डाल करके हम अच्छे से मिला लेंगे और लगभग एक मिनट के लिए हम फिर से इसे भूनेंगे। अब ये अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें आधी कटोरी पानी डालेंगे। यहाँ हमें पानी का यूज़ ज़्यादा नहीं करना है, हमने आधी छोटी कटोरी पानी का यूज़ किया है। इसे डालने के बाद हम अच्छे से इसे लगभग आधे मिनट के लिए फिर से पकने देंगे और आधे मिनट के बाद हम इसमें अपने पीसेस को एक एक करके डालते जाएँगे और डालने के बाद हम इस तरीके से इसे दोनों साइड से पलटते जाएँगे। इसके बाद हम इसे एक मिनट के लिए लगभग पकने देंगे और इसके बाद हम इसे दूसरी तरफ से पलटते जाएँगे ताकि हमारे फ़िश के पीसेस के दोनों साइड अच्छे से मसाले की कोटिंग हो जाए। ये मसाले का पानी पूरा सूख चुका है और मसाला भी अच्छे से सारे पीसेस के ऊपर में लग चुका है। तो अब हम गैस के फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। ये हमारा Fish Fry Masala बन चुका है। अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। हमने इसे एक प्लेट में निकाल लिया। अब इसके ऊपर हम धनिया का पत्ता डालेंगे और साथ में हम प्याज के स्लाइस से इसे गार्निश करेंगे। ये हमारा Fish Fry Masala बन करके तैयार है। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप इसे एक बार ज़रूर बनाएं।